असलाव वालेकुम फ्रेंस मैं मुबारक हुसेन खिल जी एड प्रेजंट श्री नगर में अगर हम श्री नगर कश्मीर में है तो हाउस बोट ना हो इसमें रुके नहीं मजा नहीं आता है लेक्स के व्यूज अगर ना हो तो मजा नहीं आता है खेर मुद्दे की बात आज जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूं और जो हमारा मुजू है वह है मरीनो शीप मरीनो भेड के भेड आपको दिखाऊंगा और साती साथ एक ऐसे उस्ताद मरीनो के श्री नगर के ऐसे उस्ताद जो मरीनो स्पेशलिस कहलाते हैं यहां की कॉमिन से पर इंटरव्यू होगा इंटरव्यू जरूर देखना कारण में आपको बता रहा हूं हजरत कि मरीनो कहां से आते इसकी ऑरिजिनलेटी उसकी ओरिजिनल पहचान क्या है ठीक है जादा पूरी बोडी के रिंगल्स वाले जादा बोडी वेट गेन करते हैं यह नेक रिंगल् आपको कोन सा रखना चाहिए ब्रीट के लिए कोन सा बैतर होता है और हैवीवेट के लिए कोन सा बैतर होता है यह पॉइंट यह मुझू बहुत ज़रूरी तो मैं बहुत इलमदार है उनसे भी बाते करूंगा और मरिनोशिप इंशाल्ला इंशाल्ला आपको बड़े पसंद यूनिक मैं आपको दिखाऊंगा तो फ्रेंड्स ज्यादा वक्त ना लेते हुए हमारा वीडियो हम शूट करते आगे तो फ्रेंड्स अभी मैं शिरी नगर में हूँ और मरिनो जो रियल कश्मीर का होता है ठीक है यह मरिनो आप देखिए सबसे पहले मरिनो जो मशूर होता हो अपने रिंकल्स से होता है यह जो रिंकल्स होती है इसके वज़े से होता है जो और दूसरी चीज मरिनो के जड़ा छोड़ देगे थोड़ा छोड़ देगे बच्ची के सीइंग देख ले आप फ्रेंड्स यह बच्ची की दूम और यह बच्ची की सीइंग देख ले तो चीज फ्रेंड्स यह देख ले आप माशाला बच्चा यह और सिंगों से आप देख ले सिंग देख ले बच्चे की सिंग देखने के बाद मुझे कमेंट करें ज़रूर बताना कि आपको मरीनों कैसा लगा यह उसरी चीज मैंने यहां के जो माहिर लोग है उन लोगों से यहां वह केमरे नहीं आना चाहते है लेकिन वो उन्हों ने बताया है कि जो इसमें दो ह्वाइप की होते हैं चेहरे से लेकर और यहां तक गर्दन तक जो रिंकल्स होती है यह मेंडे हैवी वेड बनते है और अब दुसरा होता है पूरी बॉड़ी पे रिंकल्स पूरी बॉड़ी पे आते हैं वो वेड गेनिंग में थोड़ा स्लो होता है यह मैंने सुना था इन लोगों के मुझे ठीक है अब आप लोग में आप लोग जरूर बताईएगा मुझे ठीक है भाइन दूसरे वाला लेकर आएगे मेंड़ा इसे छोड़ दे आप दूसरे नंबर का मेंड़ा यह भी आप देख ले यह नंबर दो पर आया है नंबर दो का मेंड़ा ठीक है सीइंग वागे रहा इसके यह दोड़ा शान देख ले मैं इसका वेट करूंगा और दोनुंगा वेट भी इंशाला मैं आपको बहुत जल अभी बताऊँगा ठीक है और इसके सीइंग जो है वो बिल्कुल कानों के पास से घूमे हुए यह कितना है दातों में कितना है भाई आट दात का है ना और यह जो बड़े सिंगों वाला जो अभी मैंने शूट के चार दातका है ना चलो ठीक है आगए माशाला पीछे कैम बैक टू कैमरा बूलिए मैंने अभी लोगों को बताया है कि जो मुह से लेके और आगे तक जो गर्दन तक की जो रिंकल्स होती है यह हैवी वेड बनते मैंने स पर बूरी बड़ी पे मैरिन यह से लेकिन अब उनका जो होता है वेड गें थोड़ा सुलो रहता है जो पूरी बॉड़ी पे ना ँगता है जी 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 नका वेड गें थोड़ा सलो रहता है एंच्छा और आपडा पर मेंड है 90 kg के टाचिंग 90 kg है यह ऐसा है यह वाला जो है यह विलाइती में चार दात है काटों में बढ़ा भरा हुआ है इसको कहीं खुले में चराते हो क्या मुझे यह पूछना था आप लोगों से के मरीनो जो होता है वह एक्चल में कश्मीर के किस इलाके का होता है है यहां पर तो मेरीनो हर किसी अलाके हर किसी डिस्ट्रिक में पाये जाते हैं पड़ी गोलर को यह जब्यां हो गया शुप्यान डिस्ट्रिक में ज्यादा पाये जाते हैं और है पुलमामा में होते हैं पुलमामा डिस्ट्रिक एक है तो वहां पर मिलते हैं मेरीनो जो पहाड परफंपन कर रहे हैं किस में मरीनों में निकां में करते हैं कि दूसरी काल आचा बगए अच्छी लगति हमें एसे तो बाकी जो है वह मेरीनो दिखाओंगे मुझे आईए जी बताइए अच्छा माधन माधन है ठीक है इसमें कुछ कॉलिटी यह जो भाग रही है यह यह मेरीनो है तो आप जो है ने खुले में चरा कर लाते हो और रहते भी यार खुले में यह आप तो बरफ अगेरा गिरती उस वक्त में क्य क्या करते हो हम भी तो बस किके मैं देख रहा हूं महीं हां बड़ा कच्छा घर आपका बड़ा कच्छा घर है ठीक है बहुत कच्छा घर इसलिए खैर आगे चलते हैं फ्रेंड्स आगे बाते करेंगे यह जो बड़े फ्रेम वाला था इसकी सींग पास में गुमी वीए यह वाले का मैंने नापकर वजन लिकाला 50 kg आया है यह सेकेंड यह दूसरे वाला जो बड़ी सिंगों का है इसका वेड जो आया है यह 66 kg ठीक है तो फ्रेंड्स एक मेंडा और यह है यह इसकी पूरी बॉड़ी पे रिंकल्स है अगर यह मेंडा देखेंगे हम यह पूरी इसकी बॉड़ी पे जो है यह रिंकल्स है ठीक है कि शहरे से से देख लें आप माशाल्ला है छे दाथ हो गया हां छे आट दात का है ठीक है यह ना कोई बात नहीं तो फ्रेंड्स यह देख ले यह बच्चा है कितने किलो का होगा अंदाज आई यह 75 kg दक रोगा पकार नाप लू बता दूगा ना फो देख लेख है अच्छ इसमें फैंन एक बात बताइए लंब जितनी लंबी दूम की इना पिट्र ुटृ की मत ओस्किंधु टूटी यह चोटी है इसकी हिपात प Springs की कीमत रखे है अर। तो मैं एक ऐसे माहिर जो आवार्ड वीनर है उनके वो नहीं उनका इंटरव्यू लूँगा आपको बताऊंगा तो यह बड़े में मैंने दो तीन दिखा दिया आप लोगों को थैंक्स एंटर्मेंट और जी एफेच जो नया गुर्फाम आ रहा है उसके तो लोगों ने इतना दूर भेजा है आगे लद्दाक तक जाओंगा मैं जिंक लेने के लिए उन लोगों का भी भाई बहुत बहुत शुक्रिया जी एफेच का जिन्नों ने इतना वरोसा किया दुबाब है क्या है क्या नहीं है आपके सामने है सिंगों से हर चीज से ठीक है फिर इंशाल्ला दाला अब और बच्चे अगर होगे तो वह भी दिखाता हूं मैं आपको शौक करा तो तो असलाम वालीकूम असलाम रहमत अल्ला आपका नाम बताए सबसे पहले जी मेरा ना जी तक्रीबन 10 साल तो उसमें आपने क्या आपने मैं आपके पास मेदर इसलिए आया हूं कि आपने कुछ नाम बनाया था शिरी नगर में आपका नाम चलता है किसी चीज़ के ओपर तो वो सेटिफिट ज़रा शो करेंगे हमारे भाईयों को यह सर गौर्मेंट की तरफ से सिरी नगर में जितने भी ब्रीडर्स है जी उनके जो अपने उनने पाले हुए थे रहंस तो उनका एक शीप शो हुआ था गौर्मेट की तरफ से तो 2017 में यह एक कैटेगरी में फस्ट पूजिशन आपका इस वाक्त बताईए एक मिन तो इकबाल शास आप फ्रेंड्स श्री नगर सेटिफिकेट ओनर मुहम्मद इकबाल शाह तरमीज शाह डैडी का नाम है ठीक है फस्ट फस्ट पोजिशन इन रैम्स कैटेगरी तो यह पहला अपने अवार्ड जीता था इसी एवार्ड शो में जो है सर यह होजट कैटेगरी में भी मैं और वन आपने हाई ठीक है एक मिनिट तो यह पहले वाला मैं इधर रख देता हूं ठीक है लाइए जरा दूसरे वाला तो सेंस यह भी देख लें दूसरी कैटेगरी का शीप होता है डिस्टिक्स शीप अस् श्री नगा सेटेफिकेट ओनस ठीक है और यह वही मौमद इकबाल शाह साब है हमेशा इनके वालिद का नाम ठीक है फर्स्ट पोजिशन इन मेल होजट यह टीट्स का होता है मतलब यह यह वाला जो होता है बड़ा रैम फोर टीट्स का होता है जी हाँ वह तो तो टीट्स ही होता है ब्रीडर जो हमने यह दूसरी कैटेगरी गौर्मिटें बनाई थी टू टीट्स में अच्छा वो फोर टीट्स में था अच्छा नमबर वन पॉजिशन टू टीट्स में भी मेरे पास ही सबसे बेस्ट रैम थे उस वक्त सिरी नगा डिस्टिक के ओके और रैम कैट पर उसके बाद 2019 से जब कोविड का हो गया जी उसके बाद से थोड़ा वो गोर्मिट ने शीप शो बंद कर दिये जी दो साल तक फिर शीप शो नहीं हुए जी इन्शालला उमीद है इस साल अगर होगा शीप शो नेस्ट मंथ तो उसमें हम पार्टिस्पेट करेंगे तो उ जो अपने बाहर देखा ये कांस्ट्रक्शन का काम हमारा चल रहा था तो इसके वज़े से जो हमने हमारा जो शेर था वो हमने यहां से दूसरी जगह पे शिफ्ट किया है में कल मॉर्निंग में चल्दी शल्या वह मगरिफ होने आ अ कुछ साब में आने का मेरा मक्सद और आपको दिखाने मकसद यह था कि जो मरीनो होते हैं जो मुरी जो मरीनों की जो ओरीजिनल ब्रीड जो होती है बलर्ड लाइन हैं यह कहां से कश्मीर से पहले तो यह बताये आप हमारे सब्सक्राइबस को जो हम मेरिनो पालते हैं कश्मीर मेरिनो वो तो इस टाइम ब्रीडिन कश्मीर में होती है कौन सा इलाका ऐसा जहां से ये लिख ली है यह ज्यादा तर नौर्थ कश्मीर जो है नौर्थ कश्मीर साइड में नाम बांडीपोरा डिस्टिक हो गया हाजन साइड हो गया सोपोर हो गया तो यहां से निकलते हैं और फिर सब से जो बेस्ट ब्रीड है कश्मीर मेरिनों की वो सौथ कश्मीर में मिलती है कौन का से मिलती दिस्टिक शोपान में वhrang West आपको कहीं पे नहीं पूरा जमुरा कश्मीर आप वह गुंएंगे सुर नहीं पहलेंगे तो इस याउन है जिए पहला बर्लैंट ये चलो और हेसा से काहे हैँ को से ब्लेड नता है कि इसमें कितने टैप्स की होते हैं ऊ 50 यह नाक से लेकर और गरदन ताइबर और पूरे बोडी में पसाए कोई तिसरी होता है जो आपने बताया रिंग fast Deaf के ओग और झ definis ungec नेक रिंकल बिल्कुल तो उसको ब्रीडिंग के लिए कुछ लोग पालते हैं अभी वो ट्रेंड थोड़ा चेंज हो गया है जो फूल रिंकल होता है जिसके पूरे बदन पर रिंकल्स होती है जी कश्मीर में अब उस चीज का ट्रेंड चल गया है चल गया है तो उससे जो पुरानी ब्लेड लाइन है और जो पूरी बॉड़ी में जो रिंकल्स है वो वह आपना नया एक मुझूब और मेरा जरत के मैंने सुना आए के नेंक वले तक मेरें कल्स जादा बेटर वेड़ी तेसरा जवाल है के मैंने सुना है मुझे सब्सकेर क्लेकर आगे गर्दन तक जो रिंकल्स कि आप रिंकल्स अधिया सबसे ज़्सेता कि मैं Two ऑने जो सवाथ और सबसे सुना या नेक रिंकल वाला सुना था यह बात से हैं आपने इसी जो सौमे तो मैकसीमा मैजॉरीटी की की बात करो रहुए हमने उसकी एक और बाजे भी है हमने जो देखें फूल रीकल की है जिनकी पूरी बाड़ी बारठीर talkin' हैrän तो क्या करते हैं ब्रीडर लोग उसको ब्री डिन्ग के लिए passa करते हैं जो ब्रीडिंग के लिए उनको इस्तेमाल करते हैं जी इसकी वज़ेसे भी थोड़ा बहुत उनके वेड़ गेंपे फारक पड़ जाता है चलो यह मेरा 14 सावाल है कि जो तुम बारिक में बारिक बालों के होते हैं बिल्कुल गोल रहते हैं बिल्कुल गोल एना उसकी किमत जा ही बड़ी है तो फिर बाद में मैंने और इसकी स्टडी किया कि यार कुछ तो गड़वड है यह बात सही है यह आपने अची बात बोली जिसके बाल रहम के सीधे होंगे एकदम स्ट्रेट बाल उसका रेट थोड़ा क्रमी रहता है उसकी एक और वज़ा भी है कि माना जाता जो स्ट्रेट बाल वाला होता है ना जिनकी पूस्टो दिया वूल जी बनिसबस्द उनके जिनके फोड़ी इसकी वज़े से तो आपकी स्के ट्रॉफिय तो वह रहा है किस यह मेरे पास ट्रॉफिय भी है इसके बाजर तो दिखा दोगे वह ने अंदर कमरे में अपने कोई तो वह मैं आपको दिखा दूँगा ठीक है साथ ओके एंड आप दा पार्ट आ गया और यह आपकी शीर्ड है तूड़ा नस्दीक से में दिखा देता हो देख ले फ्रेंड्स यह वही है ठीक है इसमें आपका नाम एक यह डेट है और इसमें नाम सर कहां लिखा हुआ है एक मिनिट हाँ बताएए ये आपका नाम आपका नाम आपका शाब आपका लागा तोो इक बाल सब मेरे पास विघ्टल का वकरा रह चुका है जो ऐसी बटाला से अवार्डेट रहे चुका है यह तो बहुत बड़ी इनमान समान की बात होती है कुछ दिन पहले 15-20 दिन पहले मेरा बड़ी बखराया इंतकाल कर गया जीता है तो उससे बड़ कोई खुशी नहीं होती है और जब दुनिया से जाते हैं तो बहुत अच्छा लगा इकबाल साब और माशाला फिर कभी आएंगे जरूर आपसे मिलेंगे इन्शाला है ना तो फेंस कैसा लगा वीडियो मुझे जरूर कमेंट करके बताना आप और इकबाल साब की जो राई है और जो इन्हों ने जो जीता है इनके मेंडों ने जीत कर ला है इनके लिए खिताब आपको कैसे लगा मरीनों के बारे में तो जरूर कमेंट कीजेगा तो हजरत फीरोती है बाद फीरोती है मुलाकात तब तक के लिए रवराखा